हेलो गाइस, मैं राकेश सर फिर से एक बार आप लोगों का अपने क्लास में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं chapter four linear equation in two variables. तो आइए देखते हैं linear equation in two variables होता क्या है। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे वेरिएबल्स के बारे में। ये वेरिएबल्स होते क्या हैं, है ना, किसे कहते हैं वेरिएबल्स। वेरिएबल्स मतलब होता है, इसे हिंदी में कहते हैं चर, इसे हिंदी में कहते हैं चर, ठीक है ना, इसे हिंदी में हम कहते हैं चर। चर चर का मतलब होता है अननोन डाटा, जिसके बारे में आपको कुछ भी पता नहीं है। जैसे किसी भी इक्वेशन में या क्वेश्चन में जैसे एक्स वाई जेड या कोई भी अल्फ़ाबेट का लेटर्स रहता है, तो इसका वैल्यू आपको नहीं पता कि इसकी वैल्यू कितनी है, वन है, टू है या क्या है, ये वन के इक्वल है, टू के इक्वल है, थ्री के इक्वल है, क्या है, व्हाट इज दिस, ये हमें नहीं पता होता है। तो ऐसे सभी नंबर को हम कहते हैं वेरिएबल्स, चर कहते हैं, ठीक है ना। तो वेरिएबल्स का मतलब ही होता है अननोन डाटा। कभी-कभी हमें क्वेश्चन में बहुत सारे चीज़ ऐसे होते हैं जो पता नहीं होता है, तो हम उसे लेट करके एक्स और वाई के द्वारा या कोई और लेटर लेट करके हम उसे सॉल्व करते हैं, तो उसी को कहा जाता है वेरिएबल्स। तो वेरिएबल्स का मतलब आप समझ गएंगे, वेरिएबल्स मतलब होता है चर, ठीक है ना, जिसे एक्स वाई जेड या कोई अदर अल्फ़ाबेट का लेटर्स, ठीक है। आप देखिए नॉन वेरिएबल्स क्या होता है। नॉन वेरिएबल्स, नॉन वेरिएबल्स का मतलब होता है नोन डाटा, नोन डाटा जिसके बारे में आपको पता है, दैट मीन्स ऑल नंबर्स, जो भी नंबर्स क्वेश्चन में गिवन है टू थ्री फोर फाइव, जो भी नंबर है, ये जो नंबर लिखे रहते हैं ये आपका होता है नॉन वेरिएबल, या इसे कांस्टेंट भी कहते हैं, ठीक है ना। और इसे कहते हैं अचर, हिंदी में कहते हैं अचर, ठीक है ना। अचर पद यानी जो नंबर होते हैं, अचर पद जो नंबर होते हैं, तो ये सब मिलकर जो बनते हैं। तो टू वेरिएबल्स का मतलब जब किसी भी इक्वेशन में दो चर आ जाता है तो उसे कहा जाता है टू वेरिएबल्स। तो आइए देखते हैं लीनियर इक्वेशन में इन टू वेरिएबल्स का जो फॉर्म होता है वो क्या होता है। तो पहले इसके फॉर्म के बारे में जान लीजिए। A x plus B y and plus C is equal to zero, ये आपका जो होता है स्टैंडर्ड फॉर्म होता है two variables in linear equation in two variables, है ना। Linear equation in two variables का जो फॉर्म होता है वो इस तरह होता है, A x plus B y plus C is equal to zero. That means, that means coefficient, coefficient of x ये हो जाता है आपका ए, और कोफिशिएंट ऑफ वाई आपका हो जाता है बी, और जो कांस्टेंट टर्म है जो होता है आपका सी होता है। सी हमेशा नंबर में होता है, ये हमेशा नंबर में होता है, जबकि ये एक्स और वाई के साथ होता है। तो इस चैप्टर में linear equation in two variables में आपको सिर्फ एक्स और वाई से इंट्रोड्यूस करवाया गया है। ए क्या होता है, बी क्या होता है, सी क्या होता है, इसके बारे में इंट्रोड्यूस करवाया गया है। तो आप जान गए हैं कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, नॉन वेरिएबल्स क्या है और इसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, है ना। तो स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है ये होता है standard form A X plus B Y plus C equal to zero. तो चलिए आप हम एक्सरसाइज में देखते हैं क्या है, ठीक है ना। एक्सरसाइज 4.1 देखते हैं। एक्सरसाइज 4.1 फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। The cost of notebook, the cost of notebook twice the cost of pen, write a linear equation in two variables to present this statement. कह रहा है the cost of notebook is twice, twice का मतलब होता है दो गुना। नोटबुक का जो कॉस्ट है वो पेन के कॉस्ट से दो गुना है। तो आपको एक लीनियर इक्वेशन लिखना है टू वेरिएबल्स में। आपको थोड़ा हिंट भी दे रखा है कि नोटबुक का कॉस्ट जो है एक्स लीजिए और पेन का कॉस्ट जो है वाई लीजिए, ठीक है ना। तो आइए देखिए कैसे रिप्रेजेंट होता है लीनियर इक्वेशन। ओके, तो सबसे पहले हम लेट कर लेंगे, let the cost of notebook, notebook क्या है, नोटबुक का कॉस्ट एक्स रुपीज है, and let the cost of pen equal to rupees Y, rupees Y, ठीक है। तो इस तरह से दोनों कॉस्ट मिल गया। लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिए, आपका जब भी लीनियर इक्वेशन होगा तो लीनियर इक्वेशन मैंने अभी बताया कि उसमें बीच में इक्वल आएगा, है ना। लीनियर इक्वेशन का मतलब होता है L H S R H S. Equation जब ये लग गया इक्वेशन सब, तो इक्वेशन का मतलब होता है कि एक एल एच एस शब्द होना चाहिए और एक आर एच एस होना चाहिए, है ना, दोनों तरफ होना चाहिए, है ना, दोनों तरफ होना चाहिए। तो इसी फॉर्म में जब भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे तो उसे कहते हैं लीनियर इक्वेशंस। तो इस तरह एल एच एस और आर एच एस होना चाहिए। तो हमारे पास दो कॉस्ट है, तो चलिए हम इन्हें इक्वल कर देते हैं, है ना। क्या ये दोनों कॉस्ट इक्वल है? नहीं है, ये दोनों कॉस्ट इक्वल नहीं है। Why it is not equal? Because the cost of notebook is twice the cost of pen, यानी एक्स जो है वाई से टू टाइम्स है। तो चलिए अगर हम वाई को टू टाइम्स कर दें, ये जो एक्स ऑलरेडी टू टाइम्स था तो हमने वाई को भी टू टाइम्स कर दिया, तो अब ये भी टू टाइम्स है और ये भी टू टाइम्स है, तो यानी दोनों टू टाइम्स हो गए, तो दोनों आपस में इक्वल हो गए, ठीक है ना। तो इस तरह x equal to two y ये आपका इक्वेशन मिला, या आप कह सकते हैं कि इसको इस तरफ ले आइए तो एक्स माइनस टू वाई हो जाएगा और आपका इक्वल हो जाएगा जीरो। तो इस तरह ये आपका इक्वेशन मिल गया। तो पहले का आंसर यही होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या करा है, express the following linear equation in the form of a x plus b y plus c equal to zero and indicate the values of a b c in each case. मैंने अभी भी आपको स्टैंडर्ड फॉर्म बताया था लीनियर इक्वेशन का टू वेरिएबल में, a x plus b y plus c equal to zero वही बताया था। एक्स का जो कोएफिशिएंट होता है ए होता है, वाई का बी होता है और सी जो होता है नंबर होता है, ठीक है ना। तो इन सारे इक्वेशन जो भी क्वेश्चन आपको गिवन है, ये सारे क्वेश्चन जो गिवन है, ये सभी क्वेश्चन को आपको पहले इस फॉर्म में बदलना है, इसका ए बी सी लिखना है। तो आइए देखिए कैसे सॉल्व होता है, बहुत आसान है। Two x plus three y is equal to है नाइन पॉइंट थ्री फाइव, इस पर रेकरिंग है तो रेकरिंग से कोई मतलब नहीं, जो जैसे लिखा हुआ है वैसे लिख दीजिए। फिर इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाइए, यानी two x plus three y, और इसको आप एल एच एस में ले आएंगे तो nine point three five minus में चला जाएगा और इधर आपका जीरो आ जाएगा। तो देखिए एक्स का जो कोएफिशिएंट होता है ये ए होता है, ये बी होता है और ये नंबर जो है सी होता है, ठीक है ना। तो आपको इसमें ए बी सी लिखना है, तो यहाँ ए is equal to हो गया टू, बी is equal to हो गया थ्री और सी इज इक्वल टू हो गया minus nine point three five, ठीक है, और रेकरिंग और रेकरिंग, ठीक है। तो इस तरह से आपका ए बी सी फाइंड हो गया, इसे नोट कर लीजिए। अब सेकेंड देखिए, इसमें कह रहा है x minus y upon five minus ten, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में ऑलरेडी लिखा गया है, तो आपको ए लिखना है। तो ए देखिए एक्स का कोएफिशिएंट कुछ है नहीं है, तो प्लस है, यहाँ पर नहीं कोई साइन है तो प्लस है, तो प्लस वन ले लिया जाएगा। एक्स का कोएफिशिएंट नहीं होने पर भी वन होता है, और यहाँ पर y हटा देंगे तो वन बचेगा, तो इसका कोएफिशिएंट b का हो जाएगा माइनस वन अपॉन फाइव, ठीक है, और c is equal to हो जाएगा आपका माइनस टेन। आइए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा है, minus two x plus three y is equal to six. अब सबको एल एच एस में ले आइए, तो एल एच एस में ले आएंगे तो ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, ये प्लस थ्री वाई हो जाएगा और ये माइनस सिक्स हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो यहाँ देखिए ए इक्वल टू हो गया आपका माइनस टू और बी इज इक्वल टू हो गया आपका वाई और सी इज इक्वल टू हो गया आपका माइनस सिक्स, ठीक है ना। तो ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हुआ। अब फोर्थ में देखिए क्या है, फोर्थ क्वेश्चन देखिए, इसमें सिर्फ x equal to three y है, है ना, इसमें सी नहीं है। तो पहले स्टैंडर्ड फॉर्म लाइए, माइनस थ्री आ जाएगा, अगर सी नहीं है तो वहाँ प्लस जीरो डाल दीजिए, सी के जगह जीरो डाल दीजिए, तो इस तरह ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगा। और इसमें ए इक्वल टू हो जाएगा आपका वन, बी इक्वल टू हो जाएगा आप माइनस थ्री और सी इज इक्वल टू हो जाएगा आपका जीरो, ठीक है। इस तरह ए बी सी लिखना है। अब इसे नोट डाउन कर लीजिए।
फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, two x is equal to minus five y. अब इसका साइड चेंज कर देंगे तो two x plus five y और सी नहीं है तो जीरो डाल देंगे, इक्वल जीरो हो गया। Now A is equal to हो गया आपका टू, बी is equal to हो गया फाइव और सी इज इक्वल टू हो गया आपका जीरो। इस तरह ये क्वेश्चन आपका सॉल्व होता है। अब सिक्स्थ में देखिए, सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। सिक्स्थ में देखिए three x plus two is equal to zero है, इसमें वाई गिवन नहीं है, तो जब वाई गिवन नहीं हो या एक्स गिवन नहीं हो तो उसको इस तरह लिखा जाएगा, जीरो डेसिमल लगा के वाई डाल देंगे प्लस टू, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे, जीरो यहाँ डेसिमल का मतलब मल्टीप्लाई होता है, जीरो इंटू वाई कर देंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसका कोई वैल्यू नहीं होगा, लेकिन इस फॉर्म में आ गया, स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया, इसलिए इसको इस तरह लिख देंगे। तो जब भी एक्स नहीं हो तो जीरो पॉइंट एक्स लिख देंगे, और वाई नहीं है तो जीरो पॉइंट वाई यानी जीरो मल्टीप्लाई वाई हो गया। अब इसमें देखिए आपको ए मिल गया थ्री, है ना, स्टैंडर्ड फॉर्म में भी बदल गया, बी is equal to हो गया जीरो और सी is equal to हो गया आपका टू। तो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे नोट कर लीजिए। आइए सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ सिर्फ y minus two equal to zero given है, यानी इसमें x ही नहीं है, तो यहाँ x डालना है आपको, फिर प्लस वाई है तो plus y minus two is equal to zero हो गया। अब देखिए ए is equal to हो गया जीरो, बी is equal to हो गया आपका वन, क्योंकि y के साथ कुछ नहीं है तो प्लस वन है तो प्लस वन हो जाएगा, और c is equal to हो गया आपका माइनस टू, माइनस टू। तो इस तरह ये निकल गया। आप देखिए एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन देखिए क्या होता है। फाइव इज इक्वल टू है आपका टू एक्स, तो पहले टू एक्स को इधर लाइए, क्योंकि आप इसे चेंज करेंगे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में, तो टू एक्स हो जाएगा। यहाँ y नहीं है तो जीरो डेसिमल y लगा देंगे, फिर प्लस फाइव लिखेंगे, फिर इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो that means A equal to आपका हो गया minus two, B is equal to हो गया जीरो और सी इज इक्वल टू हो गया फाइव। तो इस तरह से आपका एट्थ क्वेश्चन सॉल्व होता है और फोर पॉइंट वन भी सॉल्व हो गया। गाइज आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।